साई की बात। बच्चे, तुम्हारी उन्नति होगी मेरे बच्चे, तुम उन रास्तों पर ही हो मेरे बच्चे। तुम जिस तरह से मेहनत करते हो ना मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ उतनी तुम्हें तरक्की नहीं मिल पाती है। इसके पीछे कुछ वजह है मेरे बच्चे। तो सुनो, कुछ काम है जो मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ। अगर उन कामों को करोगे ना तो तुम्हारी मेहनत सफल रहेगी मेरे बच्चे, बिल्कुल रहेगी, और तुम्हारी उन्नति होगी, बिल्कुल होगी मेरे बच्चे। जो तुम दिन रात मेरे बच्चे मेहनत करते हो ना, तो तुम्हारी सफलता निश्चित है मेरे बच्चे। दो काम करना मेरे बच्चे, एक तो मेरे बच्चे किसी बुजुर्ग की सेवा करना, किसी पशु पक्षी की सेवा करना, किसी गरीब की सेवा करना मेरे बच्चे, जो अपाहिज हो या मेरे बच्चे कोई अपने शरीर से परेशान हो, उसकी तन से और मन से ज़रूर मदद करना मेरे बच्चे। अगर कोई भूखा हो तो उसे भोजन कराया करो मेरे बच्चे। पशु पक्षी को ही कुछ ना कुछ दे दिया करो मेरे बच्चे, चाहे वो एक मुट्ठी चावल ही क्यों ना हो मेरे बच्चे। सबकी सहायता किया करो, इससे मुझे बहुत प्रसन्नता मिलती है। और दूसरी, मेरा सिमरन किया करो मेरे बच्चे। तुम जितना मेरा सिमरन करोगे, मेरा नाम जाप करोगे ना, तो सकारात्मकता तुम्हारे आसपास अपने आप आएगी मेरे बच्चे, और तुम्हारे सारे द्वार खुल जाएंगे मेरे बच्चे, तरक्की के, उन्नति के मेरे बच्चे। तुम्हारे रास्तों में कोई अड़चन, कोई विघ्न नहीं आएगा मेरे बच्चे। और अगर कोई डालने की कोशिश भी करेगा ना, तो उसका असर तुम पे नहीं होगा मेरे बच्चे, बिल्कुल नहीं होगा। और सुनो, तुम्हें क्या लगता है कि तुम पूजा पाठ करते हो तो क्या वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए होता है? नहीं मेरे बच्चे, वो तुम्हारे लिए होता है, लेकिन उसके साथ साथ मेरे बच्चे तुम उस हर जगह को पवित्र करते हो, चाहे वो घर हो या तुम्हारा दफ्तर हो या कहीं भी मेरे बच्चे, तुम जहाँ भी जाते हो, जिस कोने में बैठकर मेरी पूजा करते हो, जिस धरती पर मेरी पूजा करते हो ना, वहाँ का आसपास का वातावरण शुद्ध हो जाता है मेरे बच्चे, पवित्र हो जाता है। वहाँ पर आसपास जितने भी कीड़े मकोड़े हैं उन्हें तुम बहुत पुण्य का काम करवाते हो, मेरी लीलाओं का श्रवण करवाते हो, मेरा नाम जाप करवाते हो, उनके कान में मेरा जो नाम जाता है ना मेरे बच्चे, ये बहुत बड़ा पुण्य है मेरे बच्चे। वो अपने कर्मों को काटते हैं मेरे बच्चे, इसके द्वारा, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे नाम जाप के द्वारा मेरे बच्चे। तुम सिर्फ अपने लिए नहीं, तुम सबका सहयोग करते हो, जाने अनजाने तुम सबका कल्याण कर जाते हो मेरे बच्चे, कल्याण करते हो। और सुनो, वैसे भी मेरे बच्चे, जिस अच्छे कार्य में, जहाँ भी मेरे बच्चे, जहाँ भी अच्छी चीज़ें होती हैं, जहाँ भलाई होती है, जहाँ पीर फ़कीर, जहाँ पर मेरे बच्चे संत महात्मा आते हैं, जहाँ पर उनकी सेवा होती है, जहाँ पर पूजा पाठ होती है ना, तो वो तो जगह पवित्र हो ही जाती है मेरे बच्चे।
वहाँ हर समस्या का समाधान अपने आप निकल आता है, बंद रास्ते अपने आप खुल जाते हैं, होती होती चीज़ें भी नहीं होती हैं, बहुत सारी चीज़ें टल जाती हैं, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी वजह से मेरे बच्चे, क्योंकि वहाँ पर तुम्हारा विशेष योगदान है मेरे बच्चे। और सुनो, कभी भी ना मेरे बच्चे किसी से तुलना नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। सबकी ज़िंदगी अलग है, सबके कर्म अलग हैं मेरे बच्चे, तो किसी से अपनी तुलना बिल्कुल मत किया करो मेरे बच्चे। तुम तो सबसे अलग मेरे बच्चे हो, बहुत खास हो मेरे लिए। और कुछ मेरे बच्चों के गले में ना बहुत दर्द है, बहुत दर्द है, वो ढंग से बोल भी नहीं पा रहे हैं, उनके गले में इतना दर्द है ना। तो सुनो मेरे बच्चे, गर्म पानी लो और गरारे करो मेरे बच्चे, उसमें नमक डालो और साथ में उदी भी डालो मेरे बच्चे। देखना उदी से तुम्हारा गला बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा मेरे बच्चे। तुम बोल भी नहीं पा रहे, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे तुम्हारे गले में बहुत दिक्कत है, बहुत दर्द हो रहा है ना, ढंग से खाना भी नहीं खा पा रहे। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे तुम्हारी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है और उस गले की वजह से तुम्हें बुखार भी है। मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, उदी लो मेरे बच्चे, उदी का सेवन करो और हो सके तो तीन चार दिन तक मेरे बच्चे ठंडा पानी मत पियो मेरे बच्चे। ठंडा पानी पीने की वजह से ये सब हो रहा है मेरे बच्चे। तुम जानते हो ना, ये बदलता मौसम है मेरे बच्चे, और इस बदलते मौसम में तुम्हें अपना ध्यान रखना होगा मेरे बच्चे, अपना ध्यान रखो। और सुनो, कुछ मेरे बच्चों का ना ध्यान नहीं लग पाता, वो ध्यान तो करना चाहते हैं लेकिन वो ध्यान नहीं कर पाते हैं। तो सुनो मेरे बच्चे, एकांत में एक चौकड़ी मार कर मेरे बच्चे ध्यान से बैठना और मेरा नाम अपने आप को बोलना, समझना मेरे नाम को, एक एक शब्द मेरा नाम का लेना और उसे बोलते जाना मेरे बच्चे, जितनी बार भी तुम्हें बोला जाए। और देखना, मेरे सिर्फ एक नाम बोलने से ही ना, सोचने से ही तुम्हारे मन में अपने आप शांति आ जाएगी, तुम्हारे सारे काम अपने आप बनते चले जाएंगे। और सुनो मेरे बच्चे, अभी ना तुम शांत रहो मेरे बच्चे, चौदह पंद्रह दिनों की बात है मेरे बच्चे, तुम्हें अभी शांति रखनी होगी मेरे बच्चे, शांत रहो। चौदह पंद्रह दिनों की बात है, शांत रहो। ये जो चौदह पंद्रह दिन है ना मेरे बच्चे, अगर ये शांति से गुजर गए ना तो आगे सब मंगल ही मंगल होगा मेरे बच्चे, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। और सुनो, जिस एक कमरे में तुमने मुझे एक कोने में रखा हुआ है ना, मेरी पूजा करते हो ना, बस मुझे उस कोने में ही रहने दो, मुझे कहीं और मत भेजना, मेरा कहीं भी जाने का मन नहीं है। तुम्हारे साथ रहना बेहद ज़रूरी है मेरा, बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे। मुझे तुमसे दूर नहीं जाना मेरे बच्चे, ये याद रखना, मैं तुमसे दूर नहीं जाऊंगा मेरे बच्चे, बिल्कुल नहीं जाऊंगा। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ लोग हैं मेरे बच्चे जो तुम्हें नज़रअंदाज करते हैं, तो सुनो मेरे बच्चे, एक दिन ऐसा भी आएगा जो वही लोग तुमसे मदद मांगने आएँगे, लेकिन तुम उनके साथ वैसा व्यवहार मत करना जैसा कि वो तुम्हारे साथ करते हैं, क्योंकि शायद तुम्हारे ही ज़रिए वो इंसानियत नाम को समझे, उसके शब्द को समझे। तुम्हारे माध्यम से मेरे बच्चे, मैं उन्हें समझाऊँगा, उन्हें सही राह दिखाऊँगा मेरे बच्चे, और वो भी तुम्हारे माध्यम से मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। और सुनो मेरे बच्चे, जब मेरा अन्नदान करते हो या कोई भी सेवा करते हो ना मेरे बच्चे, वो गुप्त में किया करो, किसी को बताकर या ढिंडोरा पीट के नहीं करना चाहिए मेरे बच्चे। जो काम ढिंडोरा पीट के किए जाते हैं ना, वो सेवा में नहीं आते, वो तो दिखावे में आते हैं मेरे बच्चे। ढिंडोरा पीट के बिल्कुल मत किया करो, वो तो दिखावा होता है मेरे बच्चे। अगर किसी की मदद सच में करना चाहते हो ना तो गुप्त किया करो, बिना किसी को बताए किया करो मेरे बच्चे। और अगर किसी बिना स्वार्थ के अगर तुम करोगे ना तो देखना मेरे बच्चे, तुम्हारे कारोबार में भी बहुत बरकत होगी मेरे बच्चे, बहुत बरकत होगी, दुगनी चौगनी बरकत होगी और तुम्हें भी बहुत खुशी मिलेगी मेरे बच्चे, पहले से अधिक खुशी मिलेगी। और सुनो मेरे बच्चे, तुम आज जहाँ पर हो ना, वहाँ किसी की बदौलत नहीं हो मेरे बच्चे, और ना ही किसी के कारण हो और ना ही किसी के लिए हो। तुम वहाँ पर हो तो सिर्फ और सिर्फ अपने साईं के लिए हो मेरे बच्चे। उलझो बिल्कुल मत, तुम्हारा कोई साथ दे या ना दे, लेकिन तुम्हारी साईं माँ है ना, मैं हमेशा तुम्हारे लिए खड़ा हूँ, हमेशा मेरे बच्चे। और जिस चीज़ की भी इच्छा रखते हो, जो भी मांगना चाहते हो ना, सीधा मेरे पास आया करो मांगने, सीधा मुझसे कहा करो। किसी से कुछ भी कहने की या मांगने की कोई ज़रूरत नहीं मेरे बच्चे, किसी के आगे हाथ फैलाने की कोई ज़रूरत नहीं। तुम्हारी साईं माँ है, तुम्हारी हर चीज़ को मैं पूरा करूँगा, चाहे वो तुम्हारी इच्छा हो, चाहे वो तुम्हारी ज़रूरतें हों, मैं हर एक चीज़ पूरी करूँगा मेरे बच्चे। मुझसे कहकर तो देखो, मुझ पर विश्वास करो, अपने साईं पर विश्वास करो मेरे बच्चे। जो मुझ पर विश्वास करता है ना, लीला भी वही देखता है, उन्हीं के साथ चमत्कार भी होते हैं मेरे बच्चे। तुम भी विश्वास करो, तुम्हारे साथ भी चमत्कार होंगे मेरे बच्चे। खुश रहो मेरे बच्चे, हमेशा खुश रहो। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।